एलो दोस्तो दोस्तो इंडिया की बात करे तो इंडिया में हर चाय बेचने वाला परसन महिने के लगबग 15,000 रुपय कमा लेता है और एक टीचर लगबग 25,000 रुपय कमा लेता है और एक एंजिनेर की बात करे तो वो 40,000 रुपय के आसपास कमा लेते हैं और यही सभी लोग अपनी फिल्स के expert होते हैं और अपनी अपनी skill का use करके पैसा कमा लेते हैं और इन सभी लोगों की lifestyle और इन सभी लोगों के रहने का तरीका भी अलग-अलग होता हैं लेकिन सभी लोगों में एक चीज हम्मेशा common होती हैं और वो है इन सभी का एक dream अपनी life म एक करोर रूपय कमाने का या फिर सेविंग करने का ये ड्रीम होता है इंसान चाहे कि ऐसा भी लाइफ में काम करता हो लेकिन सभी लोग करोर पती जरूर बनना चाहते है लाइफ में सभी लोग ये चाहते है कि वो लोग अच्छे से वेकेशन पर जाए और उनको किसे भी काम की कोई चिंता ना हो लेकिन फिर भी 97% लोगों का ये ड्रीम एक ड्रीम बनकर ही रह जाता है क्योंकि उनको अपनी सेलरी से ये लगता है कि वो लाइफ में क्या ही कर लेंगे और वो लोग सोचते है कि अपने गर का खर्चा भी निकालना ही बहुत मुश्किल होता है और लाइफ में तीन पर्सन लोग ऐसे भी होते है जो अपने ड्रीम्स को रियालिटी में बदलने का विश्वास रखते है उन लोगों को पता होता है कि इतनी कम सेलरी होने के बावजुद भी करोरपती बना जा सकता है और अगर ये आपके माइन में भी डाउट आ रहा है कि इतनी कम सेलरी में ये सब करना पॉसिबल होगा या भी नहीं तो इसका जवाब है यस यानि कि हाँ लाइफ में 15,000 से 20,000 रुपे कमाने वाला व्यक्ती भी करोरपती बन सकता है तो चलो वीडियो को सुरू करते है और वीडियो में करोरपती बनने का फॉर्मिला भी बताते है लाइफ में किस तरह से एक करोर रुपिया सेविंग कर सकते है उसको इस वीडियो में स्टेप बाइ स्टेप समझते है तो इसको एक स्टोरी से समझते है दो परसन है जो फ्रेंड्स है एक का नाम है हितेस और दूसरे का नाम है विसाल हितेस अपनी लाइफ में फ्रिलांसी का काम करता है जो 20 साल का है और महिने का सिर्फ 15,000 रुपय ही कमाता है और अब दूसरा वेक्ति है विसाल और उसकी उम्र अभी 25 साल है और उसने अभी ही एंजिनेरिंग कम्प्लेट किया है और कमपनी में एक नई जौब मिली है और ये 25,000 रुपय कमाता है और अब तीसरा परसन है वो है महेश जिनकी उम्र तीस साल है और ये एक गवर्मेंट ट जल्दी से जल्दी करोडपती बनना अगर इनकी सेलरी के मुताबिक देखा जाए तो हीतेस को एक करोड रुपय कमाने में लगबग 55 साल लग जाएंगे वही विसाल को 33 साल और महेश को लगबग 27 साल लग जाएंगे और अभी तो हमने इनके खर्च बिलकुल भी कैलकुले लगते हैं पर कभी भी दूसरा रास्ता खोजने का ट्राइब भी नहीं करते लेकिन इन टीनो लोगों की सोच बिलकुल अलग थी क्योंकि इन लोगों को पता था चाहे कितना भी अपनी नौकरी से पैसे कमा ले लेकिन एक और तरीका है जिससे करोडपती आसानी से बना जा सकता है इसलिए ये लोग सबसे पहले डीमेट एकाउंट ओपन करवाते हैं ये तीनो व्यक्ति चाहते हैं कि 40 की उम्रह तक ये सभी करोडपती बन जाए तो हम ये जानेंगे कि कितने टाइम में ये लोग करोडपती बन सकते हैं और उनको कितना एमाउंट इन्वेस्ट करन कमाता है लेकिन जो चीज उसके पास है वो है सबसे बड़ा टाइम क्योंकि उसकी उम्रह अभी केवल 20 साल है और वो महिने के 5000 यानि की 33% को अच्छे से इंडेक्स पंड में इन्वेस्ट करने लगता है क्योंकि हीटेस अभी 20 साल का है और उसके खर्च भी कम है इसलिए वो महिने के लगबग 5000 रुपिय आसानी से सेविंग कर लेता है अब हर महिने वो अपने 5000 इन्वेस्ट करता ही है साथी साथ वो अपनी इन्वेस्ट मेंट को हर साल 10% बढ़ाना चाहता है मतलब कि पहले एक साल जहां वो 5000 रुपिय इन्वेस्ट कर रहा था फिर उसके नेक्स सा वो 500 रुपिय हर साल एक्स्ट्रा सेविंग करेगा और इसी तर वो हर साल 10% इंक्रीज करता जाएगा क्योंकि जैसे जैसे उसकी उम्र बढ़ेगी उसकी इंकम भी जरूर बढ़ेगी और फिर वो जब 40 की उम्र तक वो करोरपती बनना चाहता है तो अगले सालों में वो 34,36,500 इंवेस्ट कर चुका होगा और अगर 14% रिटर्न मान के चले तो उसके इसाब से वो 40 साल का होगा तो 40 साल बाद उसे एक करोर पंदरा लाख 16,412 रुपे मिलेंगे यानि की अगले 20 साल में वो करोरपती बन जाएगा अब दूसरे व्यक्ति विसाल की बात करते है तो विसाल की उम्र अभी 25 साल किये और उसे अभी लगबग 15 साल इंवेस्ट करना है क्योंकि वो भी 40 की उम्र तक एक करोरपती इंसान बनना चाहता है जैसे कि विसाल हितेस से 5 साल इंवेस्टमेंट लेट शुरू करता है तो इसलिए उसे महिने के 12,000 रुपे इंवेस्ट करने पड़ेंगे और वो एमाउंट उसकी इंकम का लगबग 50% होगा और वो भी हितेस की तरह ही अपने इंवेस्टमेंट एमा तरह वो भी हर साल 10% इंवेस्टमेंट बढ़ाता जाएगा पर इसी तरह अपने 15 साल में टोटल एमाउंट 45,75,237 रुपे इंवेस्ट कर देता है अब विसाल को अपनी 40 की उम्रह में 1,14,00,000 के आसपास रुपे मिलेंगे इसी तरह विसाल को हितेस से ज्यादा एमाउंट इंवेस्ट करनी पड़ी अब तीसरे व्यक्ति की बात करते है और वो है महेश ये और भी ज्यादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है महेश जो एक गवर्मेंट टीचर है और विसाल और हितेस से काफी लेट इंवेस्टमेंट सुरू करता है क्योंकि उसका बहुत सारा टाइ में ही उसे करोरपती बनना है और इन दस सालों में ही उसे एक करोर रुपय कमाने है इसलिए उसे अपनी पूरी सेलरी 30,000 रुपय को इंवेस्टमेंट करना पड़ेगा और साथी साथ उसे अपने इस एमाउंट को 10% बढ़ाना भी पड़ेगा यानि कि पहले साल वो जहां पर दुख की बात तो यह है कि वो कैसे अपनी पूरी सेलरी इंवेस्ट कर पाएगा जहां उसकी फैमिली का खर्चा और उसे अपने सौक भी पूरे करने होंगे जो उसने इतने समय तक दबा कर रखे होंगे कि जब उसकी नौकरी लगेगी और फिर जाके वो अपने सपने क पूरा करेगा तो दोस्तों यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि यही एक ट्रेप होता है जो मीडल क्लास लोग इसी ट्रेप में फर्स जाते है वो ऐसी उम्र में आ जाते है कि उनकी इंकम ना तो अच्छी तरह से बढ़ सकती है और ना ही वो लोग कुछ बढ़ा कर स तो इसलिए अगर कंपाउंडिंग की पावर को अच्छी तरह से जानना है तो हमें टाइम को भी इंपोर्टन्स देना पड़ेगा और उसे समझना भी पड़ेगा अब जहां हीतेश अपनी ये सेलरी का 35% इंवेश्मेंट करके करोरपती बन सकता है और वो भी सित 20 सालों मे और उसके पास स्किल भी ऐसी है कि आने वाले टाइम में वो अपनी सेलरी को 15,000 से 60,000 रुप्य भी कल लेगा और जहां सायद उसको अपनी इंकम का 10 से 20% ही इंवेश्मेंट करना पड़ेगा और बहुत ही जल्दी वो करोरपती बन जाएगा वही विशाल को अपनी कुछ प बढ़ाना पड़ेगा जो कि पॉसिबल नहीं है या फिर महेश को काफी लंबे समय तक इंवेश्मेंट करना पड़ेगा इसलिए अगर आप भी अपने 20 की उम्रा के आसपास है तो मेरा ओपिनिन यही है कि चाहे छोटी ही एमाउंट क्यों नहों लेकिन उस छोटी एमाउं और यह सबसे बड़ी गलती बहुत सारे लोग करते हैं मीडर क्लास लोगों का ऐसा लगता है कि हमें करोपती बनने के लिए पहले लाखो रुपे कमाने पड़ेंगे पर यह सच नहीं है करोड रुपे कमाने के लिए जो चीज आपके पास होनी चाहिए वह है पेसंस और डे और यदि आपके पास इतने पैसे नहीं है कि बिजनेस करे तो आपको इन्वेस्मेंट की तरह ही जाना पड़ेगा और इन्वेस्मेंट ही हमें एक ऐसी ओपर्चुनिटी देती है जिसमें छोटे से छोटे एमांट भी इन्वेस्मेंट करके करोड़ पती आसानी से बन सकते है इस स्टोरी में अगर हीतेश ये सोचता कि उसकी सेलरी केवल 15,000 और इंवेस्मेंट सुरू ना करता तो हीतेश भी अपनी लाइफ में कभी भी करोड़ पती नहीं बन सकता और जब उसकी उम्र 35 से 40 साल की हो जाती तो उसे सिर्फ यही खयाल आता कि कास अपनी 20 की उम्र में ही हमने इंवेस्मेंट सुरू कर दी होती तो वो 40 की उम्र तक वो आसानी से करोड़ पती बन गया होता इसलिए यदि आपको सिर्फ मार्केट के बारे में इतनी नौलेज नहीं है कि काहां इंवेस्मेंट किया जाए तो हम आपको यही सजिस्ट करेंगे कि सबसे पहले आप इंडेक्स फंड से ही सुरूआत करें क्योंकि यह सबसे सेफेस्ट जगह है अपने पैसों को ग्रो कर सकते है क्योंकि इस तरह के investment में आपके पैसे हर महीने छोटी amount में investment कर पाएंगे और आप अपनी life को enjoy भी कर पाओगे और हाँ दोस्तों अगर knowledge नहीं है तो अच्छे से investment advisor से सला जरूर ले और अच्छा सा investment करें तो दोस्तों आप अपनी income के कितनी amount save कर पाते हैं वो comment box में comment जरू करना मिलते हैं next video में